नवो नवा मित्राणी आज मैं डाक्टर नील मडीतरपाथी चंद्रा इंस्टिटूट के यूटूब चैनल पर आप सभी मित्रों का स्वागत करता हूँ मित्रों देखिए हम लोग पिछले वीडियो के अंतर गत अब भ्यास प्रस्णों को व्याख्यात्म कुरूब से हल किये थे आज हम कुनह जो है उन्ही सिंगला के साथ में आज सिटेट 2019 से सम्मंदित अब भ्यास प्रस्ण ले करके आपके सामने 5 प्रस्णों के साथ उपस्थित हुआ हो मित्रों अब भ्यास विद्या भ्यासे ने आया थी विद्या का जितना ही आप भ्यास करेंगे उतनी ही विद्या आपको जाती है इसलिए अब्यास प्रस्टों को आप लोग ये न समझें कि ये हमारे लिए कहीं टाइम बेस्टे तो नहीं है इससे आपको बेहतर जो है सीटेट के इंतरकते आपके परिक्षा में मदद मिलेगी इसलिए मित्रों हम लोग अब्यास प्रस्टों को ध्यान में रखते हुए आज इन पांचों प्रस्टों के ब्याक्षात्मक उत्तर को जाने के पाला प्रस्ट है मारा लेखन कॉंसलस से अब्यास आर्थम महत्पूडम अस्थी लेखन कॉंसल के अब्यास के लिए महत्पूड है लेखन कॉंसलस्य मने लिखने के कॉंसल के विकास करने के लिए सबसे महत्पूड क्या होता है तो अश्व्रस्णस्य समीचीनम उत्तरम अस्तियत सारांस लेखनम सारांस लेखन कुरिये आ निश्चित रूपेड़ा लेखन का उसलस्य अब्यास आर्थम विकासो भवत लेखन का उसल का विकास से अगर वास्तों में देखा जाए तो निश्चित रूप से सारांस लेखन सारांस लेखन का तातपर है जब आप किसी वस्तुका किसी भी बिसर वस्तुका सारांस लिखेंगी तो निश्चित रूप से लिखने की गला में विकास होगा की नहीं और यहां दूसरा हमारा विकल है ब्याकरणा ब्यासा ब्याकरणा ब्यासा ब्याकरण की ब्यास से आपकी भासा सुद्रिण होगी आपकी लेकर्ण सहली मजबूत होगी आपके विचार मजबूत होंगे और आपके विचारों में गंभीरता, अस्पस्चता और सुधता जाएगी परन्तु लेखन कौशल का विकास नहीं होगा वाचना भ्यासम वाचन करने से आपकी वाचन सैली का विकास होगा भाव की भंगिमा प्रकट होगी परन्तु लेखन कौशल से इसका कोई तातपर नहीं इसका कोई वेजमन्द नहीं है तिपड़ी स्वीकरन, तिपड़ियों को स्वीकार करना ये भी वुचित नहीं है इसलिए मित्रों लेखन कौशल से अभ्यासार था महत्तकुर्णम अस्ती लेखन कौंसल के अभ्यास के लिए सबसे महत्तो कुण क्या है तो अस्ष प्रस्न से समीचीनम उत्तरम अस्ते सारांस लेखनम सारांस लेखन ही इस प्रस्न का सम्चित उत्तर है यह वित्रों देखिए हमेशा ऐसे प्रस्न आते हैं आप ध्यान कियेगा इसलिए लेखन कॉंसल के अभ्यास के लिए महत्वपुण अप्यके ब्याकरण से भी आपका लेखन कॉंसल मजबूत होता है ब्याकरण में यह दिया जाती ब्याकरण यह दिया आपको जाता है तो आपकी भासा जो है सुद्रेड होगी भासा सुद्रेड होगी तो निश्चित रुप से लेखन का उसल का अधिकास होता है लेकिन सबसे समीची दुत्तर क्या है सारान सलेखनम दूसरा प्रस्थन है हमारा पूर्व वाचन गतिमिधि वाचन करने के पहले की गतिमिधि इत्यस्य प्रमुख उद्धेस्य अस्ति वाचन पूर्व वाचन गद्विधी इस बिदी का प्रमुख उद्धेस पूर्व वाचन करने के पहले की गद्विधी जो होती है चात्रों में ज्ञान की वर्द्धी करती है पाठे रुचि वर्धनम करोद पाठ में रुची को बढ़ाती है आनंद प्रदानाम आनंद प्रदान करती है अधवान नूतन सब्दानाम पाठनम तो पूर्व वाचन गति विधी के द्वारा नूतन सब्दा नाम पाठनम नए नए सब्दों को पढ़ना हमको जाता है अगर पूर्व वाचन गति विधी है पूर्व ग्यान कुछ वाचन विधी के अंतरगयत गत है तो निश्चित रूप से नए नए सब्दों को पढ़ने में लुता है मित्रों ध्यान दी दियेगा चात्रों में ज्ञान गुर्धी भी इसके द्वारा नहीं होती है रुच्वरधन भी नहीं होता, आनंद प्रदान आन्वम में नहीं होता है अब मित्रों प्रस्टों की सिंखला में हम तीजरे प्रस्ट बर चलते हैं तीजरा प्रस्ट है हमारा लेखन अस्या प्रथम सोपानम अस्ती लिखने का लेखन कला का पहला सोपानम अने सीड़ी पहली सीड़ी है मार्ग दर्शित लेखनम प्रागत लेखनम मुक्त लेखनम संयत लेखनम स्वतंत्रता पुरुबक लेखन करना यह भी जो है प्रखम सोपान नहीं यह लगभक अंतिम सोपान है जब यक्ति लिखने में पूर्टा कुसल हो जाता है तो निश्चित रूप से जो है उसके लिए फिर कोई दिक्कत नहीं होती है तो निश्चित लेखनम पूOWN करिया आगर उसी के अलुग जैसे कह दिया गया कि बावर के मृत्यूख भ्यार्श्म हां अब इसमें प्रसंद को भी वहिन है या भारत में नउपात को याignon प्रदर्शित की तो इसका मतलब हुआ कि भारत के लिंगर नुपात के ही इसमेह को मताना लेकर्म लेखन के प्रथम सोपान है लेखन का मार्ग दर्शित लेखन करना जो मार्ग दर्शन किया गया है कि आपको इतना ही लखना है तो निश्चित रूप से आपको उतना ही लखना पड़े तो इस प्रस्ण का सवसे समी चीन उत्तर होगा मित्रों आपका मार्ग दर्शित लेखन देखिए अनुभूती होती है कविता के द्वारा आपका भाव व्यक्त होता है जो भरा नहीं है भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं वह घरदय नहीं है पत्थर है जिसमें सुदेश का प्यार नहीं जो भरा नहीं है भावों से तो कविता जो होता है जो पद्ध होता है जो काब्ध होता है वो भावों गम में होता है भाव से यूक तो होता है लाइव अधता से यूक तो होता है आतो है इसके पढ़ने का उद्यस अनुभूत पुरूवक बिचारों का बोध कराना होता है यही इसका सही उतर है धारा प्रवाहस्या देखे एक काविता का मतलब है फेलिंग कविता का मतलब इसके लिए तो ब्याकरण जरूरी होता है, ब्याकरण सिक्षण, ब्याकरण पठन, कविता पठन नहीं, बल्कि ब्याकरण पठन, भासा प्रवाह, भासा प्रवाह स्या, सुधता याह च्विकास, सुधता काविका कविता याह कंठस्टी करण कविता को कंठ करने के लिए कविता पढ़ाया जाता है, नहीं, यह भी उद्देश नहीं है, उच्चारण का विकास करना, यह क्या उद्देश है कविता पढ़ाने का, यह भी नहीं उद्देश है, बित्रों देखिए, वास्तों में कविता के पढ़ाने का कहीं लेकिन आपको सबसे समीचीन उत्तर देना है कि वास्तों में इसका वास्तों उत्तर क्या है तो अनभूती नाम विचारा नाम चबोधा जैसे मालिजी कोई आपको भीर रस्की कविता पढ़ना है साजी चतुरंग संग अंग में उमंगधार सरजा सिवाजी जंग जीतर चलतु है भोसन भरत नाद विहनगारन के नदी नद मद गय बरन के लरत है अगर आपको बीर रस्की कविता पढ़ना है तो बीर उत्साह पुरुवक वज़ आपका भाव ही प्रकट होना चाहिए तो इस विए मित्रों कविता पढ़ना स्योद्देश्यम आस्ती अनुभूती नाम अनुभूती पूरुवक विचाराना अनुभूती और विचारों का बोधकराना मित्रों अगला हमारा प्रस्ण है बहुत इंपार्डन प्रस्ण है कई वार ये पूछा गया है प्रस्ण हलका है लेकिन बहुत महत्पूड है प्राथमी के स्थरे काब्य सिक्षन से सर्वोत्तम बिधी अस्ती प्राथमी के स्थर पर ये ध्याने आपको देना पड़ेगा जो हमारी प्राइमरी स्टेज है प्राइमरी स्टेज के लिए काब्य सिक्षन की सर्वोत्तम बिधी है देगे व्याक्ष्या विधी जो होती है व्याक्ष्या का मतलब है एक एक पद का विस्तृत अनुवर्तन करना विस्तृत जो है उसका व्याक्ष्यान देना विस्तृत जो है अध्यन कराना ही व्याक्ष्या विधी अन्वे विधी का तात्पर है जिसमें करता कर्मक्रिया या विव्याकरण की सुधता का जिसको ग्यान होगा वही अन्वे विधी का अनुवर्तन कर सकता है भासा नुबाद विधी एक भासा का दूसरे भासा में परिवर्तन कर देना एक भासा को दूसरे भासा में परिवर्टित करके बता देना ही भासा नुबाद में दी है तो मित्रों हमारे दिश्चि से और सही भी है यही कि भासा नुबाद में ही जो होती है वो प्राथमी केस्तर के बच्चों के लिए सबसे उप्योगी होती है क्योंकि प्राथुई केस्था का बच्चा जैसे मालिया, कारपरटअह स्ब्द है, आप कारपरटअह स्ब्द लिका है, उसको अब ये ना बताएं, कि जो हमारे सरीर को ढखने के लिए काम में आता है जो धूप से बचाता है जो सीथ से बचाता है ये तुम्हें क्या हो गया केवल या पता दे करवटर हमाने कपड़ा ये क्या है भासा नुबाद एक भासा का दूसरे भासा में अनुबाद कर देना दूसरे भासा में अंखमता देना ही भासा अनुबाद है तो प्राथमिक अस्तर का बच्चा है उसका चूकी बिकाज सेनित होता है संकुचित उसकी दिमाग होती है एक निश्चित ग्यान होता है इसलिए उसके अस्तर के आधार पर यह विधी सरवत्तं विधी है कापनशिक्षण की सबसे विधी है, भासान वाधार विधी पदद छेद विधी पदद छेद काताप पर है एक एक पदों की ब्याख्या परस्तुत करना तो यह भी जो है बच्चे के लिए मित्रों इंपॉर्टेंट नहीं है बच्चों के लिए बच्चे जिसको खेल खेल बें ग्रहण कर सकें हस हस करके जिसको ग्रहण कर सकें नस्य समीची नम उत्तरम यस्ति यत्र प्राथमिकी अस्तरे का विश्च्छण अस्या सारव उत्तम विधे भासान वाज विधे यस्ति मैं तरों आज मैं अपने वीडियो को इनी पांच प्रस्टों के साथ विडाम क्यों ले जाता हूं और आपको इसी प्रकार से अभ्यास से संबंधित, सिक्छण विधियों से संबंधित, सिक्छण सुत्र से संबंधित और भासा संस्कित भासा सिक्छण से संबंधित जितने भी वीडियों हैं आपको मैं देता रहूँगा मैं तोलो हमारे थोड़ा सा आत्म संतुस्टी के लिए और हम अगला वीडियो आपको और अच्छे ढंग से दे सकेん इसके संतुस्टी के लिए थोड़ा सा आप लोग कमेंट में जो भी क्रिया प्रत्रिया है उसको आप दिया करें और मैं कुशिस करूँगा कि आपको इसे भी बेटर वीडियो आपको दूँगा और जो आपकी परिक्षाओं में निश्चित रूप से सहायक होंगे मित्रों तब तक के लिए धन्यवाद नमो नमा मित्राणी